Dear viewers, StudY WitH MadhaV के इन शॉर्ट्स प्रोग्राम में आपका स्वागत है। आज का जो टॉपिक है वह बहुत ही महत्वपूर्ण है, क्योंकि आज हम तीन जल संधि और चार सागर के बारे में पढ़ेंगे। और ये इसलिए महत्वपूर्ण है क्योंकि पिछले पूरे साल आपने देखा कि रूस यूक्रेन वार किस तरह हाईलाइटेड रहा है। तो ये चार सागर और तीन जल संधि ये रूस यूक्रेन से ही जुड़े हुए एरिया में हैं, तो इसीलिए हम एक एक करके देखेंगे। पहले आप एक बार ओवरव्यू ले लें कि क्या आज हमें पढ़ना है। dardanells strait, उसके बाद bosphorous strait और kerch जलडमरू मध्य। strait को ही जलडमरू मध्य या जल संधि कहा जाता है, या शॉर्ट में संधि भी कहा जाता है। तो हम dardanells संधि, bosphorous संधि और kerch संधि के बारे में पढ़ेंगे। और सी कौन-कौन सा पढ़ेंगे? aegean sea, marmarasea, उसके बाद blacksea जिसे आप काला सागर कहते हैं, और उसके बाद azov सागर और हिंदी में ओजेब सागर कहते हैं। तो ये हम चार तरह के सी को पढ़ेंगे और इसे याद रखेंगे। तो चलिए मैप पे चलते हैं। सबसे पहले आप इसको देखें, यहाँ पे चारों सी को दिखाया गया है। सबसे नीचे से देखें, जो एरो मार्क है वह पूरा का पूरा यह जो है ये मेडिटेरेनियन sea है, लेकिन उसका जहाँ पे एरो मार्क गया हुआ है वह एरिया aegean sea कहलाता है। वहीं पे ये छोटा सा जो आपको दिख रहा है यहाँ पे एरो मार्क गया हुआ है, ये marmarasea है, यानी sea of Marmara. ये छोटा सा जो दिख रहा है aegean sea के जस्ट बगल में ये sea of Marmara है। और उसके बाद blacksea तो आपको राउंडेड दिख रहा होगा, रेड कलर से राउंडेड blacksea है। और blacksea के ऊपर ये और ये एरो के बीच में जो एक छोटा सा भूभाग है वही क्रीमिया है। इसके ऊपर आपको यूक्रेन दिख रहा होगा। और यहाँ जो आपको एरो मार्क दिख रहा है, ये एरो मार्क जो है यह ओजेब सागर या एजोव सी कहा जाता है इसे। तो चारों सी कहाँ पे है आपने लोकेशन देख लिया। पहले है aegean sea, उसके बाद है marmarasea, उसके बाद है blacksea और उसके बाद azov sea है। और इसमें strait कौन-कौन से हैं ये भी हम देखेंगे। तो चलिए देखते हैं। ट्रिक जो है आज का वह है ए एम बी ए। यह सागर को याद रखने का ट्रिक है। A for aegean sea, M for marmarasea, B for blacksea and A for azov sea. जैसा कि आपने पीछे देखा A M B A trick से आप चारों सागर को याद रख लें और ये सीरीज से याद रखिएगा। ए फॉर aegean sea सबसे नीचे, उसके ऊपर marmarasea arrow mark से दिखाया गया है, उसके ऊपर राउंडेड जो दिखाया गया है blacksea, और blacksea के बाद ऊपर जो दिखाया गया है वह azov sea है। जरा ट्रिक को फिर से देखिए, A M B A, A और एम के बीच में क्या लिखा हुआ है? डी लिखा हुआ है। एम और बी के बीच में क्या लिखा हुआ है? बी लिखा हुआ है। और बी और ए के बीच में कौन सा लिखा हुआ है? के। यानी aegean sea और marmarasea के बीच में कौन सी संधि है? डी फॉर dardanells संधि। एम और बी एम और बी के बीच में कौन सा है, यानी सी ऑफ मरमरा और ब्लैक सी के बीच में कौन सी संधि है? bosphorous संधि। और बी और ए यानी ब्लैक सी और एजोव सी के बीच में कौन सा जल संधि है? kerch strait यानी कर्च जल संधि है। तो हम एक एक करके देखते हैं। सबसे पहला देखिए dardanells संधि, ऊपर में आपको हेडिंग दिख रहा होगा, या किसको? एजियन सी को मरमरा सी से जोड़ती है। नीचे से जैसा कि मैंने उस फिगर में भी दिखाया था, यहाँ पे आपको एजियन सी दिख रहा होगा और ये आपको सी ऑफ मरमरा दिख रहा होगा और बीच में रेड कलर से आपका लिखा हुआ है dardanells संधि। तो आप देख रहे होंगे यह एजियन सी है ऊपर वाले पिक्चर में, यह एजियन सी है, यह dardanells संधि है और ये सी ऑफ मरमरा है और उसके ऊपर फिर ब्लैक सी होगा। तो अब हम आते हैं bosphorous strait जो है वह किसको किसको जोड़ता है? सी ऑफ मरमरा और ब्लैक सी को जो जोड़ने वाला है, आप इसमें देख सकते हैं सी ऑफ मरमरा और ब्लैक सी को जो जोड़ने वाला इस्तांबुल के पास जो जगह है वह कौन सा है? bosphorous संधि है। तो ट्रिक से भी आपने याद कर लिया और इसको भी देख लिया। अब हम kerch strait को देखते हैं। तो kerch strait कहाँ पे है? ये रहा आपका kerch strait, ब्लैक सी और ऊपर कौन सा है? Azov sea। इन दोनों के बीच में कौन सा स्ट्रेट है? तो kerch strait, ब्लैक सी और एजोव सी के बीच में। तो फिर से देखिए, अब आप यहाँ से समझ पा रहे होंगे dardanells संधि या जल संधि एजियन सी और मरमरा सी को जोड़ती है। अगला कौन सा हो गया? bosphorous strait या मरमरा सागर और काला सागर को जोड़ती है। और कर्च जलडमरू मध्य या काला सागर और ओजेब सागर को जोड़ती है। और यही कर्च जल संधि जो है यही रूस को यूक्रेन से भी जोड़ने के लिए है। तो इस तरह से आपने आज के संधियों को देखा। ऐसे ही अन्य वीडियो प्राप्त करने के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक एंड शेयर करें। तो मिलते हैं नए वीडियो के साथ। जय हिंद।